जय हिंद साथियों, स्वागत है आपको हमारे चैनल Pcs Darpan पे। आज का जो सेशन देख रहे हैं दोस्तों, UNIQUE PUBLICATION का जो डीएलएड टेस्ट प्रैक्टिस हम लोग डेली वाइज पे करते हैं, वो जो टेस्ट आज होने वाला है दोस्तों 32 क्रम के होने वाला है, बत्तीसवां नंबर होने वाला है। तो आइए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं हम लोग दोस्तों। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करिएगा ताकि नेक्स्ट आने वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। तो देखिए आज की जो हम लोग सेट प्रैक्टिस होने वाली है वह कैमे क्रम की है, 32 है ना। 32 में Model Practice Set नंबर 17 होने वाली है, जिसमें टोटल 120 क्वेश्चन रहेंगी। इस 120 क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं, देखते हैं अपना स्कोर क्या रहता है। आप अपना स्कोर जो है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। तो आइए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं हम लोग। Model Practice Set नंबर 17 पे देखिए, जिसमें पहला सेक्शन हमारा है सामान्य हिंदी का। देखिए प्रश्न क्या बनता है सामान्य हिंदी में। प्रश्न बना है हमारा इसमें सामान्य हिंदी में कि रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का हमें चयन करना है। तो आइए देखते हैं, भरते हैं। बागों में डैश खिलते हैं, बागों में फूल खिलते हैं, है ना, ऑप्शन डी बनेगा। अगला देखिए, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। आइए देखते सेंटेंस क्या गलत है इसमें। विज्ञान के युग ने समय की महत्व बहुत बढ़ा दिया, तो इसमें गलत क्या है? विज्ञान के या समय की महत्व या युग ने या फिर बहुत बढ़ा दिया। आंसर बोलिए, आंसर हो जाएगा यहाँ समय की महत्व। यहाँ समय की नहीं, समय का महत्व होगा, है ना। आंसर बनेगा बी। ये वाला आंसर यहाँ पे गलत है, की नहीं का होगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो हरी झंडी दिखाने मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। हरी झंडी दिखाने मतलब क्या होता है दोस्तों? रेलवे गुमटी पे आप लोग देखते होंगे कि हरी झंडी दिखा रहा है एक, तो उसका मतलब होता है आगे की ओर संकेत देना, है ना, आगे बढ़ने का संकेत देना। तो आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन सी। अगला प्रश्न देखिए, दिए गए शब्द का हमें विलोम चुनना है। निशा, निशा का विलोम होगा क्या? निशा का विलोम होगा दीवा। निशा का क्या होगा? दीवा। निशा का अर्थ होता है रात, है ना। अगला देखिए, निज भाषा उन्नति अहै सब उन्नति को मूल पंक्ति किसकी है? यह किसके द्वारा रचित है? किसके द्वारा रचित है? यह रचित है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के द्वारा। आंसर बनेगा सी। अगला देखिए, अगला प्रश्न है, शोभित कर नवीनतन नवीनतन लिए घुटरुनी चलत रेणुतन मंडित मुख दघी लैप लिए, इन पंक्ति में कौन सा रस है? इन पंक्ति में कौन सा रस है? तो आंसर बनेगा वात्सल्य रस है। आंसर यहाँ पे बनेगा हमारा डी। यह जो प्रस्तुत किया गया है हमारे पास, यह पुस्तक जो है कहाँ से लिया गया है? हिंदी काव्य के खंड तीन से लिया गया है और इस कविता का नाम है बाल लीला से लिया गया है ना। और इसके रचयिता कौन है? वात्सल्य रस के कवि एवं कृष्ण भक्ति सखा के साहित्यकार कौन है? सूरदास जी के द्वारा लिखा गया है ये। अगला प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है, यह देखना है। तो देखिए यहाँ पे चार दिए हुए सेंटेंस, इसमें कौन सा अकर्मक क्रिया है हमें बताना है। कौन सा अकर्मक क्रिया है? आंसर बनेगा आपका ए, गेहूं पीस रहा है, यह अकर्मक क्रिया होगा। अगला देखिए कि सही वाक्य हमें चयन करना है। सही वाक्य इसमें कौन है? देखिए, आप सफल हो, हो गए तो क्या करेंगे, क्या ये सही है? शायद आप असफल हो जाए तो फिर क्या करेंगे? मानो शायद आप असफल हो गए तो क्या करोगे? मानो आप असफल हो गए तो फिर क्या करोगे? आंसर क्या बनेगा यहाँ पे? आंसर बनेगा आपका डी, मानो आप असफल हो गए तो फिर क्या करोगे, है ना। आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कि नीचे दिए गए एक नीचे दिए नीचे एक वाक्य दिया गया है ना, उसमें एक कलांकित शब्द है। कलांकित शब्द का अर्थ हमें बताना है। वह मनुष्य कृतधन है, वह मनुष्य कृतधन है, यानी क्या होगा? आंसर यहाँ पे बनेगा आसान फरामोश होगा, है ना। आंसर यहाँ पे डी होगा, आसान फरामोश, मतलब पहले से किया गया उपकार को भूल जाने वाला। अगला देखिए, नीचे लिखे वाक्य के लिए उपयुक्त शब्द हमें बताना है। देखिए क्या है शब्द हमारा, वाक्य है कि किसी के गुण दोषों का सम्यक रूप से विवेचन क्या कहलाता है? यह कहलाता है समालोचना। आंसर बनेगा बी, समालोचना शब्द होता है। अगला प्रश्न देखिए, पैर फैलाना, पैर फैलाकर सोना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? पैर फैलाकर सोना मतलब निश्चिंत होकर सोना। आंसर ए बनेगा। अगला देखिए, मनमाना शब्द का समास हमें बताना है। मनमाना शब्द कौन सा समास है? अव्ययी भाव समास है। आंसर यहाँ पे बनेगा डी, अव्ययी भाव समास, यानी मन के अनुसार मनमाना मतलब। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है हमारा कि प्रश्न है कि प्रिय व मेरा प्राण प्यारा कहाँ है? दुख जल दुख जल निधि में डूबा डूबी का सहारा कहाँ है? उपयुक्त पंक्ति में कौन सा रस है? इसमें कौन सा रस है? तो आंसर बनेगा करुण रस, आंसर सी बनेगा। अगला देखिए, मौसम कौन कुटिल खल कामी, उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? इसमें कौन सा अलंकार होगा?
व्यकृत अलंकार होगा। आंसर बनेगा सी, व्यकृत अलंकार। अगला देखिए, हनुमान की पूछ में लगन न पाई आग, लंका सिगरी जल गई गए निशाचर भाग। उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? इसमें कौन सा अलंकार है? आंसर बनेगा सी, अतिशयोक्ति अलंकार है। अगला देखिए, गुरुपद रज मृद मुंज मंजन, नयन अमित दृग दोष विभंजन, तेही करी विमल विवेक विलोचन, बरनउ रामचरित भवमोचन। उपयुक्त छंद किस प्रकार के हैं? यह किस प्रकार के छंद है? तो आंसर बनेगा यह चौपाई है। आंसर ए बनेगा। अगला देखिए, जानकी जीवन जन है, जारी जाऊ सो जीह जो जाचत अहिर अरही। उपयुक्त छंद किस प्रकार के हैं? ये उपयुक्त छंद जो है किस प्रकार के हैं? यह है सवैया छंद है। आंसर बनेगा बी। अगला देखिए, वाक्य खंड या उपवाक्य के कितने भेद हैं? यहाँ पे कितने भेद हैं? तो दो भेद हैं। और वो कौन कौन से हैं दो भेद? तो देखिए इसके दो भेद जो हैं कौन कौन है? पहला है आश्रित वाक्य खंड और दूसरा है प्रधान उपवाक्य, है ना। अगला प्रश्न देखिए, ट का उच्चारण स्थान हमें बताना है। ट का उच्चारण स्थान क्या है? मूर्धन्य, मूर्धा होगा, आंसर बी बनेगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में कौन, निम्नलिखित वाक्य में कौन सा वाच्य है? कौन सा वाच्य है? तो देखिए, मैंने पुस्तक पढ़ी, इसमें वाच्य क्या है? कृतवाच्य है। यहाँ पे आंसर बनेगा ए, कृतवाच्य, क्योंकि इसमें कर्ता की प्रधानता बता रहा है कि मैंने पुस्तक पढ़ी है। अगला प्रश्न देखते हैं कि ब्रज युद्ध, ब्रज युद्ध में कौन सा समास है? इसमें कौन सा समास आया है? तो आंसर बनेगा डी, बहुव्रीहि समास। अगला देखिए, पंडित जवाहरलाल नेहरू बच्चे के, बच्चों के प्रिय थे, वाक्य में व्यक्तिवाचक संज्ञा है, तो व्यक्तिवाचक कौन बनेंगे? आंसर बनेगा ए, पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगला देखिए, वन सत्य क्या है? वन सत्य क्या है? वन सत्य है वर्णिक छंद। आंसर बनेगा ए, वर्णिक छंद। प्रत्येक चरण में कितने वर्ण होते हैं? बारह वर्ण होते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला गद्यांश है, हमको पढ़ के इसका आंसर देना है, तो आइए पढ़ते हैं हम लोग। क्या है? मैत्री को, मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेश लाए, दो न्याय अगर तो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल पाँच ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम, हम वहीं खुशी से खाएंगे, परिजन पर असी न उठाएंगे, दुर्योधन वह भी दे न सका, आशीष समाज का ले न सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असहाय साधने चला।
जब नाश मनुष्य पे छाता है पहले विवेक मर जाता है, भगवान का पर्यायवाची बताना है हमें। तो भगवान का प्रभु भी होगा, ईश्वर भी होगा, परमात्मा भी होगा, तो ऑप्शन हमारा बनेगा राइट आंसर डी। अगला देखिए, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को क्या कहते हैं हम, क्या कहेंगे इसे? इसे कहते हैं संधि। आंसर बनेगा ए बनेगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला सेक्शन आता है हम लोग का, वो सेक्शन का नाम है जनरल इंग्लिश। देखिए इसमें प्रश्न क्या बनता है, in the following question out of the four alternatives select the alternative which best express the meaning of idiom या फ्रेज। तो आइए देखते हैं हम लोग क्या आइडम हमारा, हमारा बनता है। इसमें आइडम है too many cooks spoil the broth, too many cooks spoil the broth. इसका मतलब होता है क्या है? इसका मतलब होता है बहुत से जोगी मठ उजार, बहुत से जोगी मठ उदा उजार। तो आंसर बनेगा हमारा, आंसर यहाँ पे सी होगा। If too many people are involved in a task और activity it will not be done well. यानी इसका मतलब क्या हुआ, यानी किसी कार्य में अधिक संख्या में लोग लगते हैं तो वह अच्छे ढंग से नहीं होता है ना। तो आंसर यहाँ पे सी बनेगा, बहुत से योगी मठ उजार। अगला प्रश्न देखिए कि fill in the blank with most appropriate word. क्या है सेंटेंस हमारा, I am sorry, I am sorry to dash on your, on you at this last hour. Answer बनेगा हमारा, आंसर बनेगा इंट्रूड, इंट्रूड हो जाएगा यहाँ पे, आंसर बनेगा ए होगा intrude. I am sorry to intrude on you at this last hour. अगला प्रश्न देखिए कि select the correct passive form the given sentence. तो आइए सेंटेंस देखते हैं और बताना हमको पैसिव फॉर्म सही कौन सी है। देखिए हमारा सेंटेंस पहले है the poor washer woman washes, washes dirty cloth from morning to evening. तो आंसर हमारा क्या बनेगा, आंसर बनेगा हमारा राइट आंसर यहाँ पे बनेगा डी, ऑप्शन हो जाएगा D. Dirty clothes are washed by the poor washerman from morning to evening. Next प्रश्न देखिए कि Rukmini dash three paintings last year. Answer बनेगा यहाँ पे मेड, आंसर डी बनेगा। अगला देखिए कि I dash new dress yesterday buy. Answer क्या बनेगा, आंसर बनेगा बाउट, आंसर ये हो जाएगा bought. I bought a new dress yesterday. Next प्रश्न देखिए कि he dash to Bombay last year go. Answer क्या बनेगा हमारा, आंसर बनेगा went. He went to Bombay last year. अगला देखिए my uncle dash me a pen on my birthday. तो आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा gave. My uncle gave me a pen on my birthday. अगला प्रश्न देखिए Where did you dash yesterday, where did you dash yesterday. तो आंसर क्या बनेगी? आंसर बनेगी go yesterday. Where did you go yesterday. अगला देखिए, dash is used for morning for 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 forming a compound word. Answer क्या बनेगी इसकी? आंसर बनेगी hyphen. Hyphen is used for forming a compound word. अगला प्रश्न देखिए कि select the most appropriate option to fill in the blank. Sentence है हमारा the leaves of plants dash soon if they do not get enough water. Answer क्या बनेगी? आंसर बनेगी विल्ट। आंसर यहाँ पे विल्ट हो जाएगी। विल्ट मतलब क्या होता है? तो पानी की कमी या फिर गर्मी के कारण पौधे या फूल का मुरझा जाना है ना, कुम्हलाना। अगला प्रश्न देखिए कि select the most appropriate option in the blank. तो देखिए सेंटेंस क्या है हमारा? सेंटेंस है films based on books are more dash than original screenplays. Answer बनेगा हमारा पॉपुलर। आंसर यहाँ पे सी होगा, पॉपुलर। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, select the most appropriate option to fill in the blank. Sentence है the guests were amazed at the dash spread of food. Answer क्या बनेगा? आंसर बनेगा लेविस। आंसर डी होगा लेविस। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, select the most appropriate option to fill in the blank. Sentence है it looks as if it might rain tonight as the sky is dash. Answer क्या बनेगी? आंसर बनेगी ओवरकास्ट। आंसर ओवरकास्ट होगा। अगला देखिए, select the most appropriate option to fill in the blank. Sentence है Tukaram said that scaling every mountain peak has it own dash. Answer बनेगा हमारा चैलेंजेस। आंसर होगा challenge. Tukaram said that scaling every mountain peak has it own challenge. My friend dash to visit us next week. Answer क्या बनेगी इसमें? आंसर कम या हैज कम या इज कम या विल कम। तो हमारा आंसर इसमें बनेगा विल कम, है ना। My friend will come to visit us next week. Answer D होगा। अगला देखिए, last summer we dash to Mussoorie. Answer क्या बनेगा इसमें? आंसर बनेगा went. Last summer we went to Mussoorie. अगला देखिए, select the most appropriate option to change the sentence from direct speech to indirect. तो आइए पढ़ते हैं हम लोग हमारा इनडायरेक्ट क्या है।
तो देखिए दिया हुआ सेंटेंस हमारा कि how many apples have you eaten today mother asked. माँ पूछ रही है कि तुम कितने अभी तक खा चुके हो मैंगो, है ना, आज के दिन। तो देखिए बन क्या आंसर क्या बनेगा हमारा, mother asked me how many apples dash that day. तो आंसर क्या बनेगी, आई हैड ईटन। आंसर बनेगी I had eaten that day. Next प्रश्न देखिए, fill up the blank with the correct option. Sentence क्या है, the pieces of articles are still going. Answer क्या बनेगी हमारी, आंसर अप बनेगी। The pieces of articles are still going up. Next है, fill up the blank with the correct option. A number of students dash late today. Answer क्या बनेगी, आंसर बनेगी आर। यहाँ पे स्टूडेंट्स है, प्लूरल है, तो इसलिए आर लगेगी यहाँ पे। नेक्स्ट प्रश्न देखिए कि select the most appropriate option to change sentence from direct speech to indirect. Sentence क्या है, I will make sure, I will make sure to help you my sister said. तो आंसर क्या बनेगा, my sister dash that dash help me. Answer बनेगी हम लोग की राइट आंसर बी बनेगी, my sister assured that she would help me. Answer C बनेगा। अगला सेक्शन देखिए, अगला जो आता है हम लोग का गणित है। तो गणित में देखिए प्रश्न क्या बनता है कि एक शंकु है, ठीक है, एक शंकु को सात सेंटीमीटर की भुजा वाले एक लकड़ी के ठोस घन को खोखला करके बनाया गया है ना, खोखला करके बनाया जाता है। तो शंकु की हमें ऊंचाई और व्यास घन के भुजा के बराबर है, तो बचे हुए घन का आयतन हमें बताना है कि क्या होगा। तो ये निकाल के देख लेते हैं क्या बन रहा है। शेष घन का आयतन, घन का आयतन माइनस शंकु का आयतन बराबर होगा। तो ये इसको बना के देखा जाए आंसर क्या बन रही है। देखिए यहाँ पे हम जो शेष घन का निकालेंगे कि शेष घन का आयतन इक्वल क्या हो जाएगा, घन का आयतन माइनस शंकु का आयतन होगा। घन का आयतन, घन का आयतन क्या होता है, भुजा क्यूब, सीधे रखते हैं भुजा क्यूब, भुजा दिया हुआ है यहाँ पे सेवन सेंटीमीटर माइनस शंकु का आयतन क्या होता है, one by three pi R cube होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। चलिए तो शेष हमारे पास निकालना है, तो ये दिया हुआ ए सेवन, सेवन का होल क्यूब कर दीजिए, सेवन का होल क्यूब हमने कर दिया, minus one by three pi का वैल्यू बाईस बटा सात होता है, बाईस बट्टे सात रखिए, आर का वैल्यू दिया हुआ कितना, आर का वैल्यू सेवन बाई टू का होल स्क्वायर करिए इंटू एच, एच का वैल्यू सेवन है, ठीक। ये देखिए यहाँ से सेवन और ये सेवन कैंसिल हो जाएगी क्योंकि एच और नीचे बाईस बटा जो सात है वो सेवन से सेवन कैंसिल। अब यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या बचा, अब जो नेक्स्ट बचा इसमें सेवन की होल क्यूब, सेवन स्क्वायर बच जाएगी अब हमारे पास, क्योंकि यहाँ से हमने सेवन स्क्वायर कॉमन ले लिया, ठीक है ना। सेवन स्क्वायर कॉमन ले लिए तो बच क्या गया, सेवन माइनस बाईस बट्टे तीन बच गया गुन्ने वन बाई फोर, ठीक। अब इसे कैलकुलेट करिएगा तो फोर्टी नाइन, सेवन का होल स्क्वायर आ जाएगा, ठीक। और इसे कीजिएगा तो seven minus eleven by six आ जाएगा। इसको काटिएगा आप तो, इसको टू से काटिए, इसको टू से इलेवन है ना, तो आ जाएगी आपकी इलेवन बाई सिक्स। अब यहाँ पे एलसीएम ले सकते हैं आप, सिक्स एलसीएम ले लीजिए तो फोर्टी नाइन, यहाँ पे एलसीएम ले लेते हैं हम लोग सिक्स, तो ये हो जाएगा फोर्टी टू माइनस इलेवन, घटाइए तो कितनी आ जाएगी आपके पास, आपके पास आ जाएगी फोर्टी नाइन गुणे इकतीस बट्टा छः। क्या कटने वाली है तो काट सकते हैं, नहीं तो पूरे इसको काटे तो डेसिमल में आपकी आंसर आंसर आ जाएगी two five three point one seven जो है सेंटीमीटर क्यूब में आ जाएगी, है ना। तो देखिए दो सौ तिरपन कौन से है आंसर हमारा, पहला ही नंबर है, तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न देखिए, लिखा हुआ क्या कि टेन के power four A plus tan square A का क्या मान होगा हमें बताना है। तो आइए इसका मान निकाल के देखते हैं कि क्या होगा। देखिए यहाँ पे टेन के पावर फोर और प्लस टेन स्क्वायर है, तो यहाँ पे हम लोग टेन स्क्वायर कॉमन कर सकते हैं ना, तो इसमें कॉमन करते हैं टेन स्क्वायर को कॉमन, तो क्या बचेगा हमारे पास, टेन स्क्वायर प्लस वन बचेगा, ठीक है। Tan square plus one, tan square plus one का वैल्यू क्या होता है आपको पता होगा, सेक स्क्वायर होता है ना, तो सेक स्क्वायर गुने यहाँ पे हमारा है टेन स्क्वायर, ठीक है। अब इस टेन स्क्वायर को हम लोग लिख कह सकते हैं कि सेक स्क्वायर माइनस वन लिख सकते हैं, sec square minus one tan square को लिख सकते हैं, इंटू यहाँ पे है हमारे पास सेक स्क्वायर है, ठीक। तो ये सेक स्क्वायर से अब इसे मल्टीपल करिएगा तो आपके पास क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर सेक स्क्वायर, तो सेक के पावर फोर हो जाएगा, सेक के पावर सेक के पावर फोर माइनस यहाँ पे वन है तो सेक और वन में कीजिएगा तो माइनस सेक स्क्वायर हो जाएगी। तो हमारे पास क्या आ गया, सेक के power four minus sec square, sec के power four minus sec square, option A बन गया। अगला प्रश्न देखें, एक वस्तु पर तीस प्रतिशत की छूट पेशकश की गई है, एक प्रोमो कोड लागू करके ग्राहक जो है पाँच प्रतिशत नगद वापसी जीतता है, उसमें मिला प्रभावी छूट क्या है हमें बताना है। तो आइए प्रभावी छूट कितना मिलता है इसको देख लेते हैं हम लोग। देखिए इसमें प्रभावी छूट कितनी मिलेगी इसको, तीस प्रतिशत पहले छूट देता है, फिर पाँच प्रतिशत और देता है। अब माइनस करेंगे यहाँ पे तीस और गुन्ने पाँच, बट्टे लिखेंगे सौ, इस दोनों को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा पैंतीस, यहाँ से इसको जीरो से जीरो काटे कितने पंद्रह, यानी वन पॉइंट फाइव, पैंतीस में से वन पॉइंट फाइव घटाइए तो आपके पास कितनी आ जाएगी तैंतीस दशमलव पाँच आ जाएगी। तो देखिए तैंतीस दशमलव पाँच कौन सी है, ऑप्शन नंबर आपकी है ऑप्शन ए है, तो राइट आंसर बन जाएगी तैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत। अगला प्रश्न देखिए कि सात प्रतिशत में सात वर्ष में आठ प्रतिशत वार्षिक दर से एक राशि पर सात हज़ार छप्पन रुपये का साधारण ब्याज बन जाता है, तो यह राशि कितनी है हमें बताना है। तो आइए इस राशि को निकाल के देख लेते हैं कि कितना आ रहा है हमारा आंसर। यहाँ पे हमारा मूलधन निकालना है ना, तो मूलधन बराबर क्या होगा, ब्याज गुन्ने सौ और बट्टा टाइम गुन्ने रेट होता है, तो बस यही रखिए। एस आई दिया कितना है आपके, सात हज़ार छप्पन दिया है गुन्ने सौ, टाइम कितना दिया है आपके पास सात वर्ष और रेट दिया है आठ। अब इसको काटिए, आप काटिएगा ना तो इसका आंसर आ जाएगा आपके पास बारह हज़ार छः सौ। ठीक, इसे कैलकुलेट करिएगा तो बारह हज़ार छः सौ आंसर आएगा, जो ऑप्शन नंबर ए मैच कर रहा है, तो राइट आंसर ए बनेगा। अगला देखिए, एक दुकानदार को आठ आईफोन बेचकर तीन आईफोन की बिक्री की कीमत जो है बराबर में लाभ होता है, तो उसका लाभ प्रतिशत कितना होगा हमें बताना है। तो आइए उसका लाभ प्रतिशत निकाल लेते हैं, कितना हो जाएगा। देखिए क्या कह रहा है कि आठ आईफोन बेचता है ना, आठ आईफोन को वो यदि सेल करता है तो तीन आईफोन के तीन आईफोन की कीमत के बराबर उसको प्रॉफिट होता है, तीन आईफोन के कीमत के बराबर उसे प्रॉफिट होता है। तो देखिए यहाँ पे हम लाभ जो सीधे निकालेंगे, लाभ परसेंटेज, परसेंटेज में जो लाभ निकलेगा तीन, क्योंकि तीन प्रॉफिट हो रहा है उसको, आठ टोटल बेच रहा है जिसमें से तीन के बराबर हो रहा है उसको, गुणे सौ, तीन बट्टे इसे घटाई तो पाँच गुणे सौ, पाँच से काटिए बीस टाइम में बीस तीन साठ, यानी कितना परसेंट उसको प्रॉफिट हो रहा है, साठ प्रतिशत की उसे लाभ हो रही है। तो आंसर देखिए ऑप्शन नंबर हमारा ए बनेगा, साठ प्रतिशत। अगला देखिए कि यदि ए प्लस बी दस है, ए बी चौबीस है, तो A cube plus B cube का हमें मान निकालना है, ये तो फार्मूला बेस पे है। तो आइए इसको निकाल के देखते हैं हम लोग क्या आ रहा है इसका आंसर। ए प्लस बी दस दिया है, ए प्लस बी दस दिया है, ए बी आपका ट्वेंटी फोर दिया है, है ना, तो हमें निकालना है A cube plus B cube. तो A cube plus B cube की फार्मूला होती क्या है, इसका होता है ए प्लस बी का whole cube minus three A B into A plus B होता है। ठीक है, तो चलिए आइए इसका हम लोग वैल्यू रखते हैं। ए प्लस बी का होल क्यूब यानी ए प्लस बी का वैल्यू हमारे पास दिया है, इसका वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है दस, तो दस का होल क्यूब करते हैं। ठीक है, दस का whole cube minus three A B का वैल्यू ट्वेंटी फोर दिया है, इंटू ए बी का भी वैल्यू दिया है यहाँ पे ए प्लस बी का, ए प्लस बी का दस दिया है। चलिए अब इसको कैलकुलेट करते हैं, तो कैलकुलेशन करिएगा तो इसका आ जाएगा वन थाउजेंड माइनस, इसे कैलकुलेशन करिएगा तो आपके पास आ जाएगा थ्री फोर जा ट्वेल्व और थ्री टू जा सिक्स, सिक्स और सेवन यानी सेवन हंड्रेड ट्वेंटी। तो बस इसमें से घटा लीजिए वन थाउजेंड में से सेवन हंड्रेड एंड ट्वेंटी, तो आपके पास आ जाएगा दो सौ अस्सी। आंसर हमारा देखिए ऑप्शन में क्या बन रहा है, दो सौ अस्सी ऑप्शन ए बनेगा, आंसर बनेगा ए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, नेक्स्ट हमारा क्या है कि एक कोण अपने पूरक कोण की तुलना में 40 डिग्री अधिक है तो कोण का माप क्या होगा। पूरक कोण आपको बता दिए हैं, पूरक मतलब 90 डिग्री और समपूरक मतलब 180 डिग्री, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक ना एक क्वेश्चन ऐसे रहता ही रहता है, ठीक है ना। तो आइए इसको हम लोग सॉल्व करके देखते हैं। देखिए यहाँ पे बोल क्या रहा है कि हम मान लेते कोई भी कोण एक्स, ठीक है, तो पूरक कोण जो है हमारा कितना है, नब्बे माइनस एक्स हो जाएगा। अब प्रश्न से देखते हैं हम लोग, तो ये जो है हमारा इसी से ना कम है, कितना कम है, तो 40 डिग्री इसके तुलना में। तो आइए निकाल के देखते हैं, x minus ninety degree minus minus कितनी हो जाएगी, ये प्लस हो जाएगी एक्स इक्वल फोर्टी डिग्री। तो ये प्लस प्लस तो ये हो जाएगा टू एक्स और ये माइनस में है उधर चला जाएगा प्लस में, तो फोर्टी और प्लस नाइन्टी हो जाएगा, यानी एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन थर्टी, और ये टू मल्टीपल में था तो डिवाइड में काटिए इसको, यानी आ जाएगी सिक्सटी फाइव डिग्री। कितनी आ गई हमारे पास, एक्स की वैल्यू सिक्सटी फाइव, तो आंसर बनेगी हमारा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखिए, नेक्स्ट प्रश्न दिया है कि root nine plus root seven को डिवाइड करना है आपको root nine minus root seven का हमें सरलीकृत मान बताना है कि क्या होगा। तो आइए इसको डिवाइड करके देख लेते हैं। इसको डिवाइड मतलब रेशनलाइज करना होगा आपको, तो आइए इसको रेशनलाइजेशन कर लेते हैं हम लोग। Root nine plus root seven by root nine minus root seven, हमें रेशनलाइज करना है, यानी इसका सिंबल चेंज हो जाएगा, तो यहाँ root nine plus root seven होगी, root nine plus root seven, है ना। देखिए यहाँ पे a plus b a minus b है और यहाँ पे ए प्लस बी है, ऊपर में ए प्लस बी और ए प्लस बी, तो ऊपर तो हम लोग कर सकते हैं रूट नाइन और प्लस रूट सेवन की होल स्क्वायर लिख सकते हैं, लेकिन नीचे हम लोग क्या लिखना होगा, a square minus b square, तो रूट नाइन की whole square minus root seven की होल स्क्वायर। चलिए तो यहाँ पे देखिए a plus b L whole square और नीचे है ए माइनस बी की a square minus b square, है ना। तो देखिए यहाँ पे करेंगे इसका तो वैल्यू इसका कितना हो जाएगा, नाइन का करिएगा तो नाइन ही रह जाएगा, प्लस सेवन तो सेवन ही रह जाएगा, plus two a b two nine seven जा सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री अंदर रह जाएगी, प्लस ये था हमारा स्क्वायर वाला ए प्लस बी का होल स्क्वायर, नीचे क्या है a square minus b square, तो क्या होगा यहाँ पे नाइन और माइनस सेवन होगी, तो घटाइएगा तो टू आ जाएगा। चलिए ऊपर कैलकुलेट करते हैं, नाइन और सेवन सिक्सटीन और सिक्सटीन यहाँ पे आ गई हमारी, अब plus two root sixty three.
बाई यहाँ पे टू आ जाएगी, तो इसमें हम टू कॉमन कर सकते हैं। तो आइए टू कॉमन करते हैं। टू आप कॉमन करते हैं इसमें तो आपके पास क्या बचेगी, टू कॉमन करिएगा तो एट प्लस यहाँ पे रूट सिक्सटी थ्री बाई यहाँ पे टू रहेगी, टू से टू कैंसिल, यानी eight root eight plus root sixty three answer हमारा आना चाहिए eight plus root sixty three, option number C है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्या कह रहा है कि एक्स एक कार्य को अकेला 300 घंटा में पूरा करता है, वाई उसी कार्य को 450 घंटा में करता है, एक्स वाई तथा जेड मिलकर उसी कार्य को 90 घंटा में पूरा करते हैं, जेड अकेले उसी काम को कितने घंटे में करेगा। तो आइए निकाल के देख लेते हैं कितने घंटा में जेड अकेला काम करेगा। देखिए यहाँ पे जेड का एक घंटे का कार्य क्या होगा, एक बट्टा नब्बे होगा, और ये दोनों से घटा देते हैं हम लोग। यहाँ पे जो काम कर रहा है ए तीन सौ घंटा में प्लस बी काम कर रहा है, मतलब वाई जो काम कर रहा है चार सौ पचास घंटे में, इसको घटा देते हैं तो एक बट्टा नब्बे एलसीएम लेते हैं इसमें, कितना एलसीएम हो जाएगा, नौ सौ होगा ये थ्री टाइम्स में, और ये बनेगा आपका फाइव टाइम्स में, यहाँ पे टेन टाइम्स हो जाएगा। तो यहाँ पे आपके पास आ जाएगी, हम सभी का एक ही बार एलसीएम ले लेते हैं यहाँ पे, सबका नाइन्टी थ्री हंड्रेड और फोर्टी फाइव का, इसका सीधे कितना हो जाएगा, नौ सौ एलसीएम हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दस माइनस ये हो जाएगा तीन और ये हो जाएगा प्लस दो, ठीक है। तो दस माइनस पाँच बट्टा नौ सौ यानी हो जाएगा पाँच बट्टे नौ सौ हो जाएगा। काटिए इसको, काटिएगा तो कितना आ जाएगा, एक बट्टा एक बट्टे आ जाएगा आपके पास एक सौ अस्सी, यानी जेड अकेले उस काम को कितने दिनों में करेगा, एक सौ अस्सी घंटे में कर लेगा वो, है ना। तो आंसर क्या बनेगा हमारा, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिए कि किसी त्रिभुज के कोणों का अनुपात दिया है एक अनुपात दो अनुपात तीन, सबसे छोटे कोण का हमें मान बताना है डिग्री में, तो तीनों का सम कितना होता है one eighty, three two five एक six, six x equal one eighty करिए, सिक्स से काटिए थ्री टाइम्स में, यानी एक्स की वैल्यू हमारा थर्टी आ गई। हमें बताना है सबसे छोटा, सबसे छोटा वन वाला है यानी थर्टी डिग्री, तो आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखिए, एक वस्तु पर दस प्रतिशत की छूट देने के बाद बीस प्रतिशत का लाभ होता है, यदि वस्तु का अंकित मूल्य तीन हजार तो उसका क्रय मूल्य क्या होगा हमें बताना है। तो आइए उसका क्रय मूल्य हम लोग निकाल लेते हैं कि क्या होगा।
क्रय मूल्य बराबर क्या होगा, कॉस्ट प्राइस इक्वल इसका हो जाएगा मार्क प्राइस गुन्ने जो डिस्काउंट दे रहा है वो बटा जो लाभ हो रहा है सो। तो रखिए यहाँ पे एमआरपी कितना है उसका तीन हज़ार गुन्ने डिस्काउंट दे कितना रहा है, तो डिस्काउंट दस का दे रहा है यानी नब्बे बट्टे कितना प्रॉफिट हो रहा है एक बीस प्रतिशत का यानी एक सौ बीस। काटते हैं इसको, एक जीरो से एक जीरो, थ्री थ्री जा थ्री फोर जा, फोर से काटिए इसको, तो इसे काटिएगा तो आपके पास टोटल कितनी आ जाएगी, two two thousand two hundred fifty आपके पास कॉस्ट प्राइस आ जाएगी, है ना। बाईस सौ पचास रुपया हमें कॉस्ट प्राइस ही निकालना है, तो क्रय मूल्य हमारा कितना आ गया बाईस सौ पचास, ऑप्शन नंबर बी बन गया। अगला प्रश्न देखिए कि आकाश किसी वस्तु को चालीस प्रतिशत की छूट पर खरीदता तथा इसे विनय को दस प्रतिशत लाभ पर बेच देता। अंकित मूल्य तथा जिस मूल्य पर विनय ने वस्तु को खरीदा है के बीच का अनुपात हमें बताना है कि क्या होगा। तो हम मान लेते हैं वस्तु का अंकित मूल्य जो है सौ रुपया है, आकाश ने क्रय मूल्य किया होगा कितना, सौ माइनस चालीस, छूट दे रहा है चालीस का, सौ माइनस चालीस होगा। तो आइए यहाँ पे बना लेते हैं हम लोग कॉस्ट, हम लोग का जो अंकित मूल्य है, जो मार्क प्राइस है हमारा, हम सौ ले लेते हैं, ठीक। अब जो है क्रय मूल्य जो होगा आकाश का, आकाश का क्रय मूल्य कितना होगा, सौ माइनस चालीस होगा, यानी कि साठ रुपया होगा। दस प्रतिशत क्या है, लाभ है विक्रय मूल्य पे, तो दस प्रतिशत लाभ है विक्रय मूल्य पे, तब विनय के लिए वह क्रय मूल्य हो जाता है। तो विनय के लिए क्रय मूल्य जो होता है तो साठ गुने एक सौ प्लस कितना, दस प्रतिशत का बट्टे सौ, साठ गुने एक सौ दस बट्टे सौ होगा। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल करिए, यानी सिक्सटी सिक्स रुपया उसका क्या हो जाएगा, उसका विक्रय मूल्य हो जाएगा दस प्रतिशत लाभ पे, ठीक है। अब उसका अनुपात हमें निकालना है, तो अनुपात कितना हो जाएगा, सौ बट्टा छियासठ, तो इसे छोटा करिए पचास बट्टे तैंतीस, अब इसे छोटा तो होगा नहीं, तो हमारा रेशियो क्या आ रहा है पचास अनुपात तैंतीस, तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखिए, एक वस्तु को चौदह प्रतिशत की हानि पर बेचा जाता है, यदि विक्रय मूल्य तीन गुना कर दिया जाए तो लाभ प्रतिशत क्या होगा हमें बताना है। मान लेते हैं क्रय मूल्य सौ रुपये है, विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा हमारा, फिर विक्रय मूल्य सौ माइनस चौदह हो जाएगा, क्योंकि चौदह का हानि हो रहा है, यानी कितना हो जाएगा छियासी रुपया। अब हमारे पास क्रय मूल्य भी है विक्रय मूल्य भी है, तो यहाँ से हम नया विक्रय मूल्य नहीं निकाल सकते हैं। नया विक्रय मूल्य क्या है, कितना गुना हो जाता है, तीन गुना विक्रय मूल्य का, तो इसी को तीन गुना करना दीजिए, नया विक्रय मूल्य हमारा आ जाएगा टू फिफ्टी एट रुपया जो है नया विक्रय मूल्य आ गया। तो अब लाभ जो होगा हमारा टू फिफ्टी एट से ही निकलेगा, टू फिफ्टी एट और सौ रुपया हमारा क्रय मूल्य था, इसमें से घटा दीजिए, यानी कितना आ जाएगा एक सौ अंठावन रुपया। तो हमारा जो परसेंटेज प्रॉफिट हुआ वो कितना, one hundred and fifty eight, answer बनेगा एक सौ अंठावन। अगला प्रश्न देखिए कि दिए गए चित्र में बताना है डी ई एफ एक वर्ग है, है ना, यहाँ पे दिया हुआ है वर्ग, और एंगल बी ए सी नब्बे डिग्री है, तब डी ई स्क्वायर बराबर हमें बताना है, D E, D E square हमें बताना है, डी ई यानी ये वाला निकालना है कि क्या होगा। तो आइए निकाल के देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे दिया क्या है कि ट्रायंगल बी डी जी कहाँ पे है, बी डी जी, ये वाला जो ट्रायंगल है हमारा समरूप है किसका, एफ ई सी के, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं क्या कि बी डी बटा डी जी ये लिख सकते हैं, और फिर इधर लिखेंगे डी जी बटा ई सी लिख सकते हैं ना। तो आइए इसको लिखते हैं, क्योंकि ये वर्ग है अंदर में, तो ये इसके बराबर होगा, ये इसके बराबर होगा होगा, तो हम इसके बदले ये भी लिख सकते हैं। तो आइए इसको लिख के दिखाते हैं। यहाँ पे हो जाएगा ट्रायंगल बी डी जी जो है हमारा समरूप है किसके, ट्रायंगल एफ ई सी के। तो हम यहाँ से लिख देंगे क्या, B D equal F E equal D G equal E C. अब आपको बोले हैं जैसे बी डी इक्वल यहाँ पे डी जी है क्योंकि वर्ग है तो इसको हम लोग इक्वल कर सकते हैं। तो यहाँ पे रखिए B D by F E जो है हमारा एफ ई ये वाला, इस ये भी तो हमारा किसके बराबर है, डी जी के बराबर ही है, इक्वल यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, F F E by E C लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ पे ये हो गया ना, तो अब इसे हम क्रॉस मल्टीपल कर लेते हैं। तो क्रॉस मल्टीपल करिएगा तो आपके पास क्या आएगा कि B D into E C equal आपके पास आएगा F E into D G, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे कि D E into D E आया, वर्ग की भुजाएं बराबर होती है इसलिए लिखे, तो डी ई डी ई क्या हो जाएगा हमारा, डी ई का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो डी ई का होल स्क्वायर बराबर क्या आ गया हमारे पास, इसके बराबर आ गया कि B D into E C आया है, है ना, B D into E C, B D into E C. तो देखिए B D into E C कौन है, B D, B D into E C, इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी बन रहा है, B D into E C. अगला प्रश्न देखिए कि एक आयत है ए बी सी डी के अंदर एक बिंदु ओ को शीर्ष ए बी सी और डी से मिलाया जाता है, तब क्या इसका फॉर्मेशन आएगा वो हमें बताना है। तो आइए यहाँ पे हम लोग मिला के देखते हैं। यहाँ पे बताया क्या रहा है कि ए बी एक आयत है, आयत में क्या बोलता है, प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री का होता है ना, यानी कि यहाँ पे यदि हम आयत बनाते हैं ये भी नब्बे, ये भी नब्बे, ये और ये सभी चारों कोण नब्बे के होंगे। तो आइए इसको बना के देखते हैं, और ये इसके पैरेलल और ये इसके पैरेलल होता है। तो आइए इसको बनाते हैं। एक आयत का फॉर्मेशन यहाँ पे दिए हमने, और इसका नाम भी कर लेते हैं, इसका नाम ए, इसका नाम बी, इसका नाम सी और इसका नाम डी है।
यहाँ पे सभी एंगल जो है एक क्या है, नब्बे डिग्री के हैं, ठीक है, नब्बे डिग्री है यहाँ पे। अब जो है हमारा इसमें बताना है कि पी क्यू एक लाइन खींचा जा रहा है मिड पे, ठीक है। तो ये क्या होगा कि डी सी के पैरेलल हुआ, यहाँ पे नाम दरिए पी क्यू, और ए बी के भी पैरेलल हुआ, क्योंकि आयत एक पैरेलल होता है लंबाई और चौड़ाई, चौड़ाई की पैरेलल होती है। तो यहाँ पे हमारे पास P A B Q, P A B Q यानी ये वाली जो आयत आपको दिख रही है पी ए बी क्यू और पी डी सी क्यू, ये नीचे वाली जो दिख रही है आयत, इस ये दोनों ही आयत होंगे, होंगे ना। तो यहाँ पे आइए हम लोग लिख कर देखते हैं कि P A, P A equal Q B, P A जो है हमारा क्यू बी के बराबर है, क्योंकि दोनों का आयत का डिवाइडेड है, है ना, आधा आधा है। और क्या होगा कि P D equal Q C होगा, ये वाला नीचे वाला इसके, ठीक है। तो हम ट्रायंगल यहाँ से एक हमारा डायगोनल हम डालते हैं, ठीक है। एक डायगोनल जो हम यहाँ पे डालें तो हमारे पास ट्रायंगल दो का फॉर्मेशन हो रहा है, एक ये ट्रायंगल बन रहा है और एक ये। तो हम कौन से ट्रायंगल में है, ट्रायंगल ओ पी ए, ओ यहाँ पे ओ डाल देते हैं, ओ पी ए में आते हैं, एक यहाँ पे भी डायगोनल डालते हैं, ठीक है, ओ पी ए इस वाले ट्रायंगल में। देखिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा ये हो गया था, तो ओ पी ए आपको दिखा देते हैं, यहाँ पे ए, यहाँ पे ओ, यहाँ पे पी है। बस ये ट्रायंगल को आप देखिए, इसमें यदि आएंगे तो हमारे पास क्या होगा कि ओ ए का whole square equal O P का whole square plus P A का होल स्क्वायर। ये क्यों की है, क्योंकि पाइथागोरस रूल जो बोलता है कि 90 डिग्री का फॉर्मेशन जहाँ से होता है वहाँ से पाइथागोरस रूल होता है ना कि हाइपोटेनस का होल स्क्वायर इक्वल परपेंडिकुलर का होल स्क्वायर प्लस बेस का होल स्क्वायर। तो बस यही करें हैं हम, इसको इक्वेशन वन ले लेते हैं। अब जो दूसरा हमारा ट्रायंगल बनता है O P D, O P D जो नीचे वाला था यहाँ पे, जो ये नीचे का फॉर्मेशन बन रहा था ओ पी डी, यहाँ पे डी था, तो इस ओ पी डी में आते हैं, इसको इक्वेशन वन ले लीजिए। ओ पी डी में आएंगे तो हमारे पास क्या बनेगा कि ओ डी का होल स्क्वायर इक्वल क्या आ जाएगा आपके पास, ओ पी का whole square plus P A का होल स्क्वायर आ जाएगा। ये हम इक्वेशन दो ले लेते हैं, ठीक है। हमारे पास इक्वेशन वन और टू आ गया, और दूसरी तीसरी जो आती है हमारी ओ क्यू बी में आते हैं, ठीक है ना। अब आते हैं O, O Q C, O Q C हम जब ट्रायंगल देखते हैं, ओ क्यू सी जो कि इधर था इसके जस्ट नीचे में, यहाँ से भी हम पाइथागोरस रूल निकाल लेते हैं कि ओ सी का whole square equal O Q का होल स्क्वायर और plus P plus Q C का होल स्क्वायर।
ये हमारा इक्वेशन तीन हो गया, ठीक है ना। तो अब जो आते हैं ओ क्यू बी में, triangle O Q B, O Q B, O Q B, O Q B में जब आइएगा तो आपके पास मिलेगा कि ओ बी का whole square equal Q O square plus P B का होल स्क्वायर होगा। अब इक्वेशन वन और टू को ऐड करते हैं। इक्वेशन वन और टू को जब ऐड करिएगा तो आपके पास क्या आ जाएगा कि वन और टू को ऐड करिएगा तो आपके पास आएगा ओ ए का whole square plus O C का whole square equal O P का whole square plus P A का whole square plus O Q का whole square plus Q C का होल स्क्वायर होगा ना। तो अब चलिए इसको कैलकुलेट हम लोग कर लेते हैं। आगे बनाइएगा तो आपके पास आ जाएगा ओ क्यू का whole square plus Q B का होल स्क्वायर प्लस आपका बनेगा ओ पी का whole square plus P D का होल स्क्वायर, इतना होगा। अब आगे इसे करिएगा आप तो आपके पास आएगा ओ ए का whole square plus O C का होल स्क्वायर इक्वल आपके पास बनेगा ओ बी का whole square plus O D का होल स्क्वायर, यही ना आएगा लास्ट, ओ बी का whole square plus O D का होल स्क्वायर। तो देखिए कौन सी आंसर आ रही है, आपका आंसर जो आ रहा है ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, ओ बी का whole square plus O D का whole square, O A whole square plus O C का होल स्क्वायर, ऑप्शन ए बनेगा। अगला प्रश्न है हमारा कि cot, cot 54 degree by tan 36 degree plus tan 20 degree by cot 70 degree बराबर क्या होगा हमें बताना है। तो आइए इसको निकाल के देख लेते हैं। चलिए यहाँ पे निकालेंगे हम लोग तो कॉट हमारे पास है cot 54 degree by tan 36 degree plus tan 20 degree, tan 20 by cot 70 है ना, कॉट 70। तो अब देखिए इसे हम लोग क्या लिख सकते हैं, कॉट 54 जो है हमारे पास, तो इसे कॉट 90 माइनस थर्टी सिक्स लिखेंगे बाई यहाँ पे टेन जो है हम टेन इतना ही रहने देते हैं, टेन थर्टी सिक्स रहने देते हैं क्योंकि ये बाद में चेंज हो गया, टेन थर्टी सिक्स ही आने वाला है, प्लस टेन ट्वेंटी को हम लोग ऐसे ही रहने देते हैं, टेन ट्वेंटी है मेरा बाई कॉट सेवेंटी को हम लोग क्या लिख सकते हैं कि कॉट नाइन्टी माइनस ट्वेंटी लिख सकते हैं, इतना लिखेंगे। तो अब ये चेंज करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, कॉट थर्टी सिक्स बट्टा कॉट बोल रहे हैं टेन हो जाएगा, आ जाएगा आपके पास टेन थर्टी सिक्स बाई यहाँ नीचे तो टेन थर्टी सिक्स पहले से है, प्लस यहाँ पे टेन ट्वेंटी तो ऑलरेडी है ऊपर और नीचे भी हो जाएगा टेन ट्वेंटी डिग्री हो जाएगा। अब देखिए दोनों सेम आएगी तो इसे काटिएगा वन टाइम्स में, इसे भी काटिएगा वन टाइम्स में, यानी वन प्लस वन, यानी आंसर आपके पास क्या आ जाएगी टू। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर डी बन जाएगा, राइट आंसर ऑप्शन डी बनेगा दो। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है हमारा कि sine thirty degree plus cos पैंतालीस degree minus tan sixty degree by cot thirty degree minus sine पैंतालीस माइनस कॉस सिक्सटी का मान क्या होगा हमें बताना है। तो आइए इसका वैल्यू पूरा रखिए। साइन थर्टी का वैल्यू पता है वन बाई टू, कॉस पैंतालीस का पता होगा one by root two, tan sixty का वैल्यू रूट थ्री होता है ना, और यहाँ कॉट थर्टी का रूट थ्री ही होता है और टेन साइन पैंतालीस का वन बाई रूट टू होता है और कॉस सिक्सटी का वन बाई टू। सबका मैंने बता दिया, बस यहाँ पे वैल्यू रखना है और बनाना है। तो आइए इसको बना के देखते हैं आंसर क्या बनना है हमारा। वन बाई टू, सीधे हम क्वेश्चन नहीं लिखते, उसका आंसर बनाते one by two plus one by root two, क्योंकि वहाँ पे लिखा हुआ है ना, और माइनस रूट थ्री, ये किसका है, टेन सिक्सटी का वैल्यू है रूट थ्री बाई हमारे है कॉट थर्टी, कॉट थर्टी का वैल्यू होता है रूट थ्री माइनस टेन पैंतालीस का साइन, साइन पैंतालीस का वन बाई रूट टू होता है और माइनस कॉस सिक्सटी का वैल्यू होता है वन बाई टू। बस यहाँ पे एलसीएम लीजिए, एलसीएम लेके कैलकुलेशन करिए। इसके नीचे क्या है, रूट टू है और टू है, तो एलसीएम यहाँ पे हम लोग टू ले लेते हैं, ठीक है, पहले वाले के लिए टू ले लिए, तो हमारे पास one plus root two minus two root three बनेगा बाई, इसके लिए क्या बनेगा, यहाँ पे भी हम दो एलसीएम ले लेते तो क्या निकलेगा यहाँ पे two root three minus two root minus one होगी, है ना। अब इसे आगे कैलकुलेट करिएगा तो आपके पास आएगा one plus two root minus two root three आएगी बाई रूट टू, क्योंकि टू टू कैंसिल हो जाएगी, टू रूट थ्री आएगी आपके पास, ठीक है, माइनस रूट टू और माइनस वन। अब इसे आगे कैलकुलेशन करिएगा तो आपके पास आएगा one plus root two minus two root three by, यहाँ से माइनस हम लोग कॉमन कर लेते हैं, क्या बनेगा one plus root two minus two root three. तो इसे आप काटिएगा, कितने टर्म्स में काटेगा, माइनस वन टाइम्स में, तो आंसर हमारा क्या आ गया माइनस वन। तो आंसर देखिए माइनस वन ऑप्शन नंबर आपका ए बन रहा है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न दिया है कि समीकरण के निकाय जो है दिया हुआ है एक k x plus three y equal k minus three, twelve x plus k y equal k के अनंत हल होने के लिए के का हमें मान निकालना है कि, कि के का हल क्या होगा। तो आइए हम समीकरण यहाँ पे जो लिखा हुआ है हमारा k x, k x plus three y equal k minus three, ये इक्वेशन वन ले लेते हैं। और दूसरा क्या है twelve k plus k y equal k, ये हमारा इक्वेशन दो हो गया, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास क्या दिया हुआ है, ए वन दिया हुआ है कितना, इसमें के दिया हुआ है, ठीक है। और बी वन क्या दिया है हमारे पास, बी वन दिया है थ्री, और सी वन क्या दिया हुआ है हमारे पास, सी वन दिया हुआ है हमारे पास माइनस के, माइनस के इंटू के माइनस थ्री दिया हुआ है, ठीक है। ए टू देखिए, ए टू दिया है आपके पास ट्वेल्व, ठीक है, बी टू दिया हुआ है आपके पास के, और सी टू दिया हुआ है आपके पास माइनस के, ठीक है। तो यही अनंत हल होते हैं ना, आपको पता होगा। तो आइए इसको निकालते हैं।
A one by A two equal B one by B two equal C one by C two. बस रखिए इसका value K by twelve equal three by K equal minus K minus three by minus K. तो आइए इसको इक्वल कर लेते हैं, कोई एक को उठा लेते हैं, यहाँ पे हम इसको ले लेते हैं और इसको ले लेते हैं, ठीक है। बस इसी से बनाते दो, आखिर इससे भी बनाएंगे तो वही आंसर आएगी, तो हम ये सिंपल वाला ही क्यों ना उठाए। तो चलिए इसको ले लेते हैं, K by twelve equal three by K, multiple करिएगा तो के स्क्वायर इक्वल ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, तो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी छत्तीस, क्योंकि इसको स्क्वायर रूट होती है छः, तो हमारे पास के का वैल्यू जो आ गया वो सिक्स आ गया। तो आंसर हमारा के का ही वैल्यू निकालना था ना, तो के का मान निकल तो गया, आंसर बनेगा हमारा सिक्स। अगला प्रश्न देखिए कि समीकरण दिया हुआ है x square plus x plus पाँच इक्वल जीरो के मूल हैं, इसके मूल क्या होंगे? तो इसके मूल जो होंगे अवास्तविक होंगे। कैसे होंगे अवास्तविक? तो आइए इसको दिखा देते हैं आपको अवास्तविक कैसे होगा। यहाँ पे जो इक्वेशन लिखा हुआ हमारा लिखा है x square plus x plus five equal zero दिया हुआ है ना, तो इसकी तुलना जो हम लोग इसी से ना करते हैं x square plus B x और प्लस सी इक्वल जीरो से करते हैं तुलना। तो हमारे पास ए जो दिया हुआ है कितना है, वन है, और जो हमारा बी जो दिया है कितना है, वन है, और सी जो दिया है हमारे पास फाइव है, है ना। अब जो हम विस्तृत करेंगे तो क्या होता है, डी इक्वल आपको पता होगा, डी इक्वल जो होता है B square minus four A C होता है ना। तो बस इसका वैल्यू रखिए, वैल्यू बी का है वन, तो वन का होल स्क्वायर यानी वन माइनस फोर ए की वैल्यू वन इंटू सी का वैल्यू पाँच, तो बीस हो जाएगा, माइनस में बीस आ रहा है ना, और एक प्लस में यानी माइनस उन्नीस आ रहा है, तो ये तो माइनस उन्नीस आ रहा है, इसलिए अवास्तविक होगा, है ना, क्योंकि माइनस उन्नीस जो है हमारा क्या है, माइनस उन्नीस जो आया है वो दस यहाँ पे बड़ा है, माइनस उन्नीस क्या है, छोटा है यहाँ पे, तो दिया गया समीकरण का मूल जो है काल्पनिक या अवास्तविक होगा, है ना। तो आंसर क्या बनेगा इसका, आंसर डी बनेगा, ऑप्शन नंबर। अगला देखिए कि दो बहुपद का महत्तम समापवर्तक तथा लघुत्तम समापवर्तक क्रमशः x प्लस एक और टू इंटू एक्स प्लस एक into x square minus four है। यदि एक बहुपद x plus one into x minus two हो तो दूसरा बहुपद क्या होगा, हमें निकालना है। तो आइए दूसरा बहुपद निकाल के देखते हैं कि क्या आ रहा है हमारा। यहाँ पे लिखा हुआ है क्या कि एक बहुपद दिया है पी एक्स इक्वल क्या है हमारे पास x plus one into x minus two दिया हुआ है ना, बस इसको कैलकुलेशन करिए। तो हम मान लेते हैं दूसरा क्या है हमारे पास, दूसरा है क्यू एक्स, ठीक है, हम दूसरा अपना मान लिए हैं क्यू एक्स। तो हमें क्या पता है कि H C F into L C M इक्वल दिया हुआ कितना कि P x into Q x, यही ना है, यहाँ दिया हुआ है। तो बस यहाँ पे वैल्यू रखते हैं, एलसीएम और एचसीएफ का दिया हुआ है हमारे पास, इसमें दिया हुआ तो उसका वैल्यू रखे हैं। एलसीएम की वैल्यू दिया हुआ है x plus one into two into x plus one into x square minus four equal में हो जाएगा आपके पास क्या, x plus one into x minus two into ये जो दिया है क्यू एक्स दिया है ना हमारे पास, ये क्यू एक्स हो जाएगा। बस इसको कैलकुलेशन करिए तो क्यू एक्स इक्वल आपके पास आ जाएगी क्या, सभी को यहाँ पे डिवाइड में कर लेंगे, एक्स प्लस वन यहाँ पे टू हो जाएगी और इंटू एक्स प्लस, यहाँ पे थोड़ा कंजस्टेड हो रहा है, इधर बनाते हैं, एक्स प्लस वन टू और यहाँ पे बनेगी आपकी एक्स प्लस वन इंटू यहाँ पे हो जाएगी एक्स प्लस टू और एक हो जाएगी एक्स माइनस टू हो जाएगी, बाई आपके पास बनेगा x plus one into x minus two. तो यहाँ से एक्स माइनस टू कैंसिल और एक्स प्लस वन कैंसिल, तो बन क्या बच क्या गया आपके पास two into x plus one into x plus two बच गई आपके पास, है ना। तो आंसर नंबर आपकी कौन सी बन गई, two into x plus one into x plus two. देखिए ऑप्शन नंबर हमारा बनेगा, राइट आंसर हो जाएगा option number B, right answer B बनेगा। अगला प्रश्न देखिए, यदि बहुपद दिया हुआ कितना x की पावर सिक्स प्लस पी के पी एक्स की पावर फाइव प्लस क्यू एक्स की power four minus x square minus x minus three का भाज्य दिया हुआ एक्स के पावर फोर माइनस वन, तब हमें P square plus Q square का मान निकालना है। तो आइए दोस्तों बनाते हैं इसको, देखते हैं क्या इसका आंसर आ रहा है। देखिए हमारे पास जो इक्वेशन दिया है एक्स की power six plus P x की पावर फाइव दिया हुआ है प्लस क्यू एक्स की power four minus x square minus x minus three दिया हुआ है ना। तो यहाँ पे जो हमारे इक्वेशन दिया है बहुपद, इसका सुन ये भी दिया हुआ है कि कितना से विभाज्य करना है, किससे करना है, तो x की पावर फोर माइनस वन से इक्वल जीरो होगा ना। एक्स इक्वल क्या हो जाएगा वन, पावर फोर है तो ये रूट पावर फोर हो जाएगा, यानी इसका वैल्यू वन ही आएगा, एक प्लस एक माइनस में आएगा, है ना। तो यहाँ पे एक प्लस और एक माइनस हम रख के देखते हैं कि हमारा बहुपद क्या आता है। बहुपद में यदि हम एक प्लस रखें और एक में माइनस रखते हैं तब क्या आ रहा है, क्यू का वैल्यू जरूर निकलेगा और पी का वैल्यू। तो देखिए जब हम प्लस रखते हैं तो क्या होगा, वन के पावर सिक्स होगा, इक्वेशन में रखते हैं one plus P into one के पावर फाइव होगा तो वन ही रह जाएगा, पॉइंट फाइव करेंगे प्लस क्यू वन के पावर फोर करेंगे तो वन ही रह जाएगा, माइनस वन का होल स्क्वायर करेंगे तभी वन ही रहेगा, माइनस वन और माइनस थ्री है, इक्वल जीरो रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम करेंगे कैलकुलेशन तो one plus P plus Q Q minus one minus one minus three equal zero, यानी आपके पास आ गया क्या, p plus Q equal three आ गया। ये इक्वेशन हम वन ले लेते हैं, ठीक है। ये याद रखें हम लोग, p plus Q equal कितना आ गया हमारा, थ्री आ गया। अब जो है हम x का वैल्यू कितना रखते हैं, माइनस वन बहुपद में रखते हैं, तब क्या होगा, ये तो प्लस वन रखिए, अब माइनस वन रखिए, तो माइनस वन रखिएगा ना आपका सेम वही बनेगा, बस इसमें थोड़ी डिफरेंट आ जाएगी क्या कि जहाँ पे जहाँ पे फोर थी वहाँ पे प्लस रहेगी, जहाँ फाइव है वहाँ पे माइनस आ जाएगी, है ना। तो यहाँ पे देखिए एक के पावर माइन माइनस एक के पावर छः प्लस पी माइनस वन के पावर फाइव रहेगी, अब प्लस क्यू वन की पावर फोर रहेगी, माइनस वन की whole square minus one minus three equal zero है ना। तब इसे सॉल्व करिए, कितना हो जाएगा, one plus P plus Q minus one, यहाँ तो क्यू है ना तो ये तो माइनस हो जाएगी दोस्तों, यहाँ पे माइनस होगी, पी माइनस हो जाएगी हमारी माइनस पी और plus Q minus one plus one minus three equal zero हो जाएगी। तो minus P plus Q equal आपकी आ जाएगी प्लस में टू रहेगी, तो ये हमारा इक्वेशन दो आ गया। पहला इक्वेशन क्या आया था आपका कि p plus Q equal four आया था ना, और दूसरा क्या है कि minus P plus Q equal two आया है। अब इक्वेशन वन और दो को हम लोग ले लेते हैं, तब क्या होगा, समीकरण वन और दो को हम हम लोग को हल करने पे p का वैल्यू कितना आ जाएगा, एक था p plus क्यू इक्वल कितना था, फोर था ना, तो यहाँ पे देखिए प्लस माइनस कैंसिल, यानी टू क्यू इक्वल कितना आ जाएगा सिक्स, यानी टू की हमारा क्यू का वैल्यू थ्री आ गया। क्यू का वैल्यू जब थ्री आ गया तो कोई में भी हम क्यू का वैल्यू रखेंगे तो हमारे पास पी का वैल्यू जो आ जाएगा ये कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। देखिए पी का वैल्यू वन और क्यू का वैल्यू थ्री आ गया, तो हमको निकालना क्या है, P square plus Q square निकालना है ना, तो पी का वैल्यू वन निकला है तो वन का होल स्क्वायर प्लस क्यू का तीन निकला है, तीन का होल स्क्वायर करिए कितना हो जाएगा वन प्लस नाइन, यानी आपके आंसर आ जाएगा दस। तो राइट आंसर बनेगा हमारा option number B, right answer B. अगला देखिए, यदि x अनुपात y बराबर दिया है पाँच अनुपात दो और y अनुपात x तीन अनुपात चार दिया हुआ, x अनुपात y अनुपात z क्या होगा हमें बताना है। तो आइए निकालते हैं, बहुत ही आसान है क्वेश्चन ये दोस्तों। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है x y, x is to Y दिया है आपके पास, फाइव इज टू टू दिया हुआ है, ठीक है, और दिया हुआ क्या वाई इज टू जेड, ठीक है, यह दिया है थ्री इज टू फोर दिया है, ठीक है ना। ऐसे यदि दे कंडीशन तो आपको सिंपल से रखना है यहाँ पे फाइव इज टू टू, ठीक है, और यहाँ थ्री इज टू फोर रखना है। इसको इससे मल्टीपल करिए, फोर टू ज़ा एट रेशियो थ्री टू ज़ा सिक्स और इसको कीजिए फाइव थ्री या फिफ्टीन, आपके पास एक्स वाई और जेड आ गई है ना। तो fifteen ratio six ratio eight आया, fifteen ratio six ratio eight, option number आपका क्या बना, सिक्स, सी बना, तो आंसर क्या बन जाएगा हमारा सी। अगला देखिए, एक चतुर्भुज एक विकर्ण दिया है पचास मीटर और उसकी बाकी दोनों शीर्ष से लंब की लंबाई क्रमशः दिया है कितना, उनतीस मीटर और इक्कीस मीटर। तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल हमें बताना है कि क्या होगा। तो ये चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकाल के देखते हैं, जिसका एक चतुर्भुज हमने बना दिया, यहाँ पे इसका एक डायगोनल हमने डाल दिया, एक विकर्ण, ये पचास दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ से एक डाला जो लंब है और यहाँ से भी एक डाला, ये भी एक दूसरे पे लंब है ना। इसका नाम एन रखिए, इसका नाम एम रखते हैं, इसका नाम ए है, इसका नाम डी रखते हैं और इसका नाम सी और इसका नाम बी रखते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए ये जो चतुर्भुज है बी सी डी के विकर्ण जो हमारा बी डी है, बी डी पचास दिया है, शीर्ष ए से हम सी से डाला गया लंब की लंबाई जो है क्रमशः ए एम कितना है, उनतीस है, और सी एन जो है, सी एन ये कितना है, ट्वेंटी वन है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए क्योंकि चतुर्भुज में कोण जो होता है और यहाँ पे जो लंब जो डाला गया है वो कितना का एंगल फॉर्मेशन करेगा, नब्बे डिग्री का। तो ये देखिए एक, एक समकोण त्रिभुज हमारा बन रहा है ना। तो यहाँ पे जब समकोण त्रिभुज बन रहा है तो इसे हम लोग क्या लिख सकते हैं, त्रिभुज ए बी डी, त्रिभुज ए बी और डी में देखिए त्रिभुज ए बी ए बी डी ये एक हमारा त्रिभुज बन गया, क्योंकि चतुर्भुज में भी प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री का होते हैं, ठीक है। और दूसरा जो है बी सी डी, ये हम लोग त्रिभुज में देखेंगे तो हमारा समकोण है। तो आइए इसका निकालते हैं आधार गुने ऊंचाई वाला फार्मूला, इसका एरिया। तो देखिए वन, पहले बता देते त्रिभुज कौन कौन सा लिए हम लोग, ए बी डी और त्रिभुज बी सी डी, ये दोनों का एरिया निकालिए। तो half of B D, half of B D into A M होगा, plus half of B D into C N हो जाएगा। सभी का वैल्यू रखिए, यहाँ पे हाफ ऑफ कॉमन कर लेते हैं हम लोग, हाफ ऑफ बी डी को ही कॉमन कर लेते हैं। तो ये कॉमन कर लीजिए तो बचेगा A M plus C N बचेगा आपके पास। तो आइए हाफ ऑफ बी डी की वैल्यू कितनी है, फिफ्टी मल्टीपल ए एम की वैल्यू कितनी है, twenty nine plus C N का वैल्यू ट्वेंटी वन। इसको ऐड करिए, इसको काटिएगा ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। ट्वेंटी फाइव अब इसे ऐड कर लेते हैं, ऐड कीजिएगा तो कितना आ जाएगा आपका, आ जाएगा ट्वेंटी फाइव मल्टीपल फिफ्टी आ जाएगा। कैलकुलेशन करिए तो आपके आ जाएगा बारह सौ पचास, बारह सौ पचास मीटर स्क्वायर आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिए कि एक त्रिभुज दिया है ए बी सी की भुजाएं क्रमशः दिया हुआ है क्या ए बी और ए सी पर क्रमशः डी और ई इस प्रकार है कि ए डी इक्वल आठ सेंटीमीटर, डी बी इक्वल बारह सेंटीमीटर, ए इक्वल छः सेंटीमीटर, ई सी इक्वल नौ सेंटीमीटर। तो हमें बताना है बी सी बटा डी ई बराबर क्या होगा।
तो आइए यहाँ पे जो दिया हुआ त्रिभुज इसी पे हम लोग बना के देखते हैं कि क्या आएगा। यहाँ पे जो लिखा हुआ है हमारे पास दिया क्या गया है कि ए डी, ए डी कितना दिया है दोस्तों, आठ दिया है, ठीक है। और आपके पास डी भी दिया हुआ है कितना, बारह दिया हुआ है, ठीक है ना। और ए ई, ए ई कितनी दी हुई है, ए ई दी हुई है छः सेंटीमीटर और ई सी दी हुई है आपके पास नौ सेंटीमीटर। ये सब दी हुई है। हमें निकालना है ए डी, हमें निकालना है ए डी बाई, देखिए A D by D B, ये तो दिया हुआ है कितना, आठ बट्टे बारह, इसको और छोटा करिएगा कितना आ जाएगा, दो बट्टे तीन, चार से काटिएगा तो दो बट्टे तीन आ गया। अब हमें निकालना है जो final A E by A E by E C, A E by E C equal होगा क्या, सिक्स बाई नाइन दिया हुआ, इसको काटिए टू बाई थ्री आ जाएगी, इसका भी टू बाई थ्री आ गया, किसका, ए ई बाई ई सी का। तो क्या ये जो होगा इसके बराबर नहीं होगा, बिल्कुल होगा। तो त्रिभुज एक दूसरे के समरूप हो गए, तो इस कारण हम लोग लिखेंगे क्या, ये जो त्रिभुज है हमारा ए बी सी एक त्रिभुज है और त्रिभुज ए डी ई है, एक दूसरे के समरूप हो गए। जब समरूप हो गए तो हम लिख सकते हैं ना कि B C by B C by D E equal A B by A B by A D लिख सकते हैं इतना। चलिए इसका वैल्यू रखते हैं हम, तो A D plus D B by A D होगा, इसका वैल्यू रखिए कितना हो जाएगा, one plus D B plus by A D होगा। तो इसका वैल्यू कितना दिया है डी बी और ए डी का, डी बी और ए डी का वैल्यू दिया हुआ आपके पास one plus three by two, इसको एलसीएम लेते हैं तो टू और प्लस थ्री यानी फाइव बाई टू आ रहा है। तो हमारा आंसर कितना आ गया, five by two, option number C बन गया आपका। अगला प्रश्न देखिए, दिया क्या है, ये फिगर दिया हुआ है, ठीक है ना, हमें एक्स का ये वैल्यू बताना है कि क्या होगा। तो आपको पता होगा कि एक त्रिभुज का जो बाह्य कोण होता है दो अंतःअभिमुख कोण के बराबर होते हैं। तो 48 प्लस एक्स करिए, 48 प्लस एक्स इक्वल कितना हो जाएगा 130। तो एक्स इक्वल कितना हो जाएगा 130 में से 48 को घटा लीजिए, घटाइएगा तो आपके पास आंसर कितनी बन जाएगी, आंसर बनेगी 82 डिग्री। तो आंसर क्या बना हमारा, राइट आंसर डी बन गया। अगला प्रश्न देखिए, अगला जो सेक्शन आता है हमारा सामान्य विज्ञान का आता है। तो देखिए विज्ञान में क्या प्रश्न बनता है कि पानी का अधिकतम जो घनत्व किस ताप पर अधिक होता है, हमें बताना है किस ताप पे सबसे ज़्यादा होगा। तो आंसर बनेगा सी, चार डिग्री सेल्सियस पे सबसे ज़्यादा होगा और सौ डिग्री पे पानी क्या होता है, उबलने लगता है। अगला देखिए, आग बुझाने में किस गैस का प्रयोग होता है, किस गैस का प्रयोग करते हैं हम लोग, आंसर बनेगा B, carbon dioxide C O two का उपयोग किया जाता है। यह क्यों किया जाता है, यह गैस आग के चारों ओर क्या करता है, संघन घेरा बना लेता है, इसलिए इसका उपयोग किया जाता है, है ना। अगला प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सी फल नहीं है, इसमें फल कौन नहीं है, तो आंसर क्या बनेगा, चिलगोजा इसमें जो है फल नहीं है। चिलगोजा क्या है, एक पाइन नट्स है, पाइन नट का एक किस्म है जो बादाम की तरह, पिस्ता, अखरोट की तरह होता है, ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल किया जाता है।
अगला प्रश्न देखिए, फ्यूज का तार निम्नलिखित में से किसका बना होता है? किसका बना होता है? तो यह बना होता है टीन और लेड का बना होता है। आंसर बनेगा ए बनेगा इसका, जिसमें कम गलनांक और उच्च प्रतिरोध होता है। तो कम गलनांक और उच्च प्रतिरोध यानी किस कहाँ पे लगेगा, ये सब हम लोग के घरों में लगती है ना। अगला प्रश्न देखिए कि प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनाया जाता है? किससे बनाया जाता है? तो आंसर क्या बनेगा? जिप्सम से बनाया जाता है। आंसर बनेगा सी, प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनाया जाता है? जिप्सम से बनाया जाता है। अगला प्रश्न देखिए कि बर्फ के साथ नमक को मिलाने पर उसके गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ेगा? इसके गलनांक पर वह जीरो डिग्री से कम हो जाता है। आंसर क्या बनेगा? ए, और जिसके कारण जो है बर्फ जल्दी पिघल जाता है। अगला प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस जो है चांदी की सतह काला कर देता है? तो यह कौन सा गैस है? हाइड्रोजन सल्फाइड जो है चांदी की सतह को क्या कर देता है? काला कर देता है। तो हाइड्रोजन सल्फाइड का रासायनिक सूत्र होता है एच टू एस होता है ना। अगला प्रश्न देखिए कि दूध खट्टा होने के क्या कारण होते हैं? दूध खट्टा होने का कारण क्या होता है? लैक्टिक अम्ल बनने के कारण दूध जो है खट्टा होता है, इसी कारण दही बनता है। अगला है घेंघा यानी गोइटर किस ग्रंथि के बढ़ने के कारण होता है? किस ग्रंथि के बढ़ने के कारण होता है? अवटु, थायराइड बढ़ जाने के कारण होता है। और यह किसके कमी से होता है? शरीर में आयोडीन के कमी से होता है। आंसर बनेगा ए। अगला प्रश्न देखिए, एस्प्रिन का रासायनिक नाम क्या है? एस्प्रिन का रासायनिक नाम है क्या? इसका नाम है एसिटाइल, एसिटाइल सैलिसिक अम्ल है। आंसर बनेगा डी। अगला प्रश्न देखिए, आतिशबाजी में हरा रंग निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण होता है? किसकी उपस्थिति के कारण होता है? बेरियम के कारण होता है। आंसर बनेगा यहाँ पे सी, बेरियम। और लाल रंग स्ट्रॉन्शियम है ना, लाल रंग स्ट्रॉन्शियम याद रखिए, लाल रंग स्ट्रॉन्शियम के कारण होता है। और सफेद रंग मैग्नीशियम के कारण होता है। और पीला रंग सोडियम के कारण होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, अधिक मात्रा में एथिल अल्कोहल का सेवन करने पर शरीर के किस भाग में बुरा प्रभाव पड़ता है? किस भाग में बुरा प्रभाव पड़ेगा? लीवर पर पड़ेगा, यानी जिसको हम लोग यकृत बोलते हैं, इस पे बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ेगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि प्रिज्म के लिए अधिकतम विचलन कोण किस रंग की किरण से होगा? किस किरण से होगा? तो आंसर बनेगा बी, बैंगनी किरण से होगा। आंसर बनेगा बी, बैंगनी किरण से अधिक होगा। अगला है डायनेमो क्या परिवर्तित करता है? डायनेमो जो है क्या परिवर्तित करेगा? तो डायनेमो परिवर्तित करता है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी बनेगा, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत में। और बैटरी क्या चीज़ में करता है? तो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। और विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। लाउड स्पीकर ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में करता है। अगला प्रश्न देखिए कि चौराहे पर मुड़ते समय साइकिल सवार पर केंद्र की ओर से कौन सा बल लगता है?
कौन सा बल लगता है? इसमें लगता है अभिकेंद्रीय बल। आंसर बनेगा ए, अभिकेंद्रीय बल। एक दशमलव पाँच मीटर लंबे व्यक्ति को अपना संपूर्ण प्रतिबिंब प्रतिबिंब देखने के लिए आवश्यक दर्पण की न्यूनतम लंबाई कितनी होनी चाहिए? कितना लंबाई होना चाहिए? तो आंसर बनेगा बी, जीरो दशमलव सात पाँच मीटर होना चाहिए, मतलब उसके आधा होना चाहिए। अगला प्रश्न की अंतरिक्ष यात्री को आकाश किस रंग का दिखाई देगा? किस रंग का दिखाई देगा? काला रंग के दिखाई देता है। काला रंग यह क्यों दिखाई देता है? वहाँ पे इसलिए दिखाई देता, वायुमंडल नहीं होती है और ना ही वहाँ कोई परिकिरणन होता है, इसलिए वहाँ पे काला दिखाई देगा। अगला देखिए कि यदि पिता ए रुधिर ए रुधिर वर्ग और माता बी रुधिर वर्ग की है तो संतान किस रुधिर वर्ग का हो सक होगी? तो किस रुधिर वर्ग का होगा? या तो ए नहीं तो बी या नहीं तो ए बी और वो ये वर्ग के हो सकते हैं। तो आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन ए। अगला देखिए, शरीर में मास्टर ग्रंथि किसे कहा जाता है? शरीर में मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं? पिट्यूटरी ग्रंथि को कहते हैं। आंसर बनेगा ए, पिट्यूटरी ग्रंथि। अगला है कि किस हार्मोन के द्वारा हृदय स्पंदन तथा रुधिर दाब बढ़ जाते हैं? किसके द्वारा होता है? एड्रीनेलिन के कारण। आंसर बनेगा बी, एड्रेनालिन। लरो और उरो हार्मोन इसी को बोलते हैं, एड्रीनेलिन हार्मोन्स को ही। अगला देखिए, सामाजिक अध्ययन आता है। इसमें प्रश्न क्या बनता है हमारा कि मौर्य काल के दौरान सबसे सामान्य प्रचलित मुद्रा नहीं थी, कौन नहीं थी? तो आंसर बनेगा निष्क, यहाँ पे नहीं थी। चांदी के सिक्कों को करसापन कहते थे। चांदी के सिक्के को क्या? करसापन। सोने के सिक्के को सुवर्ण या पाद कहते थे। तांबे के सिक्के को मासक कहते थे, है ना। अगला प्रश्न देखिए, भारत के सबसे प्रसिद्ध शक शासक कौन थे? सबसे प्रसिद्ध शक शासक थे रुद्र दामन प्रथम थे। शक मूलतः ए मध्य एशिया के निवासी थे। ये उत्तर पश्चिम भारत में आकर बसे और शक वंश का सबसे योग्य शासक जो बने रुद्रदामन प्रथम बने। अगला प्रश्न देखिए, भारत के किस प्रांत में सूफी मत का फिरदौसी वर्ग जनप्रिय था? किसमें था? तो बिहार में था। आंसर बनेगा डी, बिहार। फिरदौसी सिलसिले का संस्थापक मध्य एशिया के जो है सैफुद्दीन बखरीज थे। यह सिलसिला जो है, यह सिलसिला जो है सुहरावर्दी सिलसिले की एक शाखा थी और भारत में इसका कार्यक्षेत्र कहाँ था? बिहार था। अगला प्रश्न कि काकतीय वंश की राजधानी कहाँ थी? काकतीय वंश की राजधानी थी वारंगल। आंसर बनेगा डी, वारंगल, वारंगल में थी। अगला प्रश्न देखिए, डी अस्पा सी अस्पा पद्धति के प्रवर्तक कौन थे? डी अस्पा सी अस्पा के प्रवर्तक कौन थे? तो आंसर बनेगा बी, जहांगीर था। आंसर क्या बनेगा? जहांगीर। अगला प्रश्न देखिए, एक भारतीय राज्य का शासक जिसमें फ्रांसीसियों के साथ मित्रता की वह था, वह कौन था? तो वह था टीपू सुल्तान। आंसर बनेगा डी, टीपू सुल्तान।
अगला प्रश्न देखिए कि भारत के साथ संयुक्त पूंजी कंपनी व्यापार सर्वप्रथम शुरू करने वाले कौन थे? कौन थे? यह थे डच। आंसर बनेगा बी। भारत के साथ व्यापार करने के लिए सर्वप्रथम संयुक्त पूंजी कंपनी जो है दस लोगों ने शुरू की। ये लोग जो है हॉलैंड के निवासी थे, है ना। 1602 में डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी और बंगाल के जो चिनसूरा में डचों का एक कारखाना भी स्थापित किया गया था। डच लोग का मुख्य उद्देश्य क्या था? दक्षिण पूर्व एशिया में टीपू का व्यापार करना, टापू का व्यापार करना था, ठीक है। किसका? टापू का व्यापार करना। अगला देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? कौन थे? आंसर बनेगा डी, रहीमतुल्ला सैनी थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो यह थे बदरुद्दीन तैयब जी थे, जिन्होंने कांग्रेस के तीसरे मतलब मद्रास अधिवेशन अठारह सौ सत्तासी राष्ट्रीय मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी थे। बदरुद्दीन तैयब जी कांग्रेस के तीसरे अठारह सौ सतासी में अध्यक्षता की थी। इसके दूसरे मुस्लिम अध्यक्ष जो थे रहमतुल्लाह सैनी, क्योंकि इसमें ऑप्शन नहीं दिया हुआ है वो, तो इस कारण हम लोग रहमतुल्लाह सैनी मारेंगे। रहमतुल्लाह सैनी दूसरी थे जिन्होंने कांग्रेस के बारहवें अधिवेशन मतलब कोलकाता में कब? अठारह सौ छियानवे में, क्योंकि पहला जो सतासी में थे बदरुद्दीन तैयब जी, इसमें तो ऑप्शन ही नहीं, तो इसलिए रहमतुल्लाह सैनी मारेंगे जो अठारह सौ छियानवे में बने थे, दूसरा मुस्लिम अध्यक्ष बनी थी। अगला देखिए, कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के प्रमुख के रूप में सर्वप्रथम कौन सा भारतीय निर्वाचित हुआ था? कौन निर्वाचित हुआ था? तो आंसर बनेगा एम एन रॉय। आंसर यहाँ पे बनेगा मानवेंद्र नाथ रॉय, जो अठारह सौ छियासी से लेकर उन्नीस सौ चौवन तक भारत के स्वतंत्रता संग्राम के राष्ट्रवादी क्रांतिकारी तथा विश्व प्रसिद्ध राजनीतिक सिद्धांतकार थे। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित निम्नलिखित चार राजनीतिक दल में से किसका गठन सबसे पीछे हुआ है, हमें बताना है। सबसे पीछे जो हुआ है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का हुआ है। आंसर हमारा डी बनेगा। तो देखिए हम लोग देखते हैं ब्रिटिश में कंजर्वेटिव पार्टी की स्थापना कब होता है, तो इसकी होती है अठारह सौ चौंतीस, अठारह सौ चौंतीस का। और यूएसए में जो है डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना होती है अठारह सौ सत्ताईस, ये तो उससे भी पहले है, अठारह सौ सत्ताईस में ही हो जाती है। फिर आता है यूएसए में रिपब्लिकन पार्टी की स्थापना होती है अठारह सौ चौवन में होती है। लेकिन हम लोग की जो होती है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो होती है यह अठारह सौ पचासी में होती है, तो इसलिए सबसे लास्ट में होता है डी। अगला देखिए, सूर्य कलंक कारण है, सूर्य कलंक कारण है। आंसर बनेगा यहाँ पे बी, सूर्य की सतह पर चुंबकीय झंझावट का। आंसर यहाँ पे बी बनेगा। अगला प्रश्न देखिए, एक पार्थिव ग्रह है, एक पार्थिव ग्रह है कौन है? तो आंसर बनेगा ए, घना चट्टानी पिंड का ग्रह। आंसर बनेगा ए।
बुध, शुक्र, पृथ्वी एवं मंगल की पार्थिव ग्रह कहते हैं, क्योंकि ये पृथ्वी के समान होते हैं और एक पार्थिव ग्रह जो है ग्रह घना और चट्टानी पिंड का ग्रह है। अगला प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा सबसे विध्वंस, कौन सा विध्वंसात्मक है? विध्वंसात्मक कौन है इसमें? तूफान सबसे ज्यादा विध्वंस मचाता है, आंसर बी होगा। हवा के वास्तविक जलाशय की मात्रा को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं हम लोग अपेक्षिक आर्द्रता कहते हैं, अपेक्षिक आर्द्रता कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा कि प्राणी के उद्भिद वर्गों की महत्तम विविधता होती है, क्या होती है? उष्णकटिबंधीय नम वन में होती है। आंसर बनेगा यहाँ पे बी, राइट आंसर हो जाएगा बी। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि आइसोहाइट वे रेखाएं हैं जो जोड़ती है, किसको किसको जोड़ती है? तो ये जोड़ती है सम वर्षा वाली जगहों को जोड़ती है। आंसर बनेगा सी, सम वर्षा वाली जगह। अगला है मौसमी परिवर्तन द्वारा सबसे अधिक अभिलक्षित आर्थिक गतिविधि कौन है? कौन है? यायावरीय झुंड। आंसर बनेगा डी। न्यूमूर आइलैंड जो है कहाँ स्थित है? यह स्थित है बंगाल की खाड़ी में, 20 किलोमीटर लंबा है, यह सागर द्वीप में स्थित। आंसर बनेगा यहाँ पे बी। अगला प्रश्न देखिए, मतदान करने की कम से कम उम्र क्या होती है? सब कम से कम उम्र होती है 18 वर्ष। आंसर बनेगा डी। और ये कब से लागू हुआ? कम से कम 18 वर्ष जो है इकसठवां संविधान संशोधन के द्वारा 1988 ईस्वी से यह लागू हुआ। नहीं तो उससे पहले कितना था? 21 वर्ष था, उसको घटाकर 18 किया गया था इकसठवें संविधान संशोधन 1988 में। सागर, अ, सासाराम नगर किस, सासाराम नगर का विकास किस काल में हुआ था? किस काल में हुआ था? तो आंसर बनेगा मध्यकाल युग में हुआ था। सासाराम नगर का विकास मध्यकाल युग में हुआ था, जबकि प्राचीन काल से सासाराम के ऐतिहासिक और पुरातात्विक दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थान रहा है। अगला प्रश्न आता है हम लोग का, अगला जो सेक्शन आता है तार्किक एवं विश्लेषणात्मक क्षमता, मतलब रीजनिंग। देखिए, यदि उत्तर पश्चिम दक्षिण बन जाता है, उत्तर पश्चिम यहाँ पे जैसे देख रहे हैं ये उत्तर और ये पश्चिम, मतलब ये जो है हमारा क्या बन जाता है, ये दक्षिण बन जाता है, ठीक है। उत्तर पूरब यानी उत्तर पूरब ये है, ये उत्तर पूरब पश्चिम बन जाता है, मतलब ये बन जाता है, ठीक है। तो आगे ऐसे ही तो पूरब कौन सी दिशा बनेगी ये हमें बताना है। पूरब कौन सा दिशा बन जाएगा? तो पूरब जो होगा दोस्तों ये उत्तर पश्चिम बनेगा। पूरब जो है ये हमारा यही ना बनेगा, तो आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन ए बनेगा। अगला प्रश्न देखिए कि एक फोटोग्राफ में एक महिला की ओर संकेत करते हुए राम कहता है, राम कहता है एक महिला की ओर इशारा करते हुए, राम कहता है महिला की तरफ इशारा करते हुए उसकी माँ, यानी इसकी माँ जो है मेरे पिता, मेरे पिता के भाई, मेरे पिता के भाई, मेरे पिता की भाई की सास है, मेरे पिता की, मेरे पिता की भाई की सास है ये औरत, तो वह महिला राम से कैसे संबंधित है? कैसे संबंधित होगी दोस्तों? तो यह संबंधित होगी चाची से। आंसर क्या बनेगा? सी। अगला देखिए, उस हमें विकल्प बताना है, जैसे यहाँ पे है चूहा कृंतक, चूहा क्या करता है? काटता है, वैसे ही इसमें से ढूंढना है कौन सा आंसर होगा। तो शुतुरमुर्ग क्या है? एक पक्षी है, तो आंसर बनेगा हमारा सी। अगला प्रश्न देखिए, दिए गए आकृति में कितने त्रिभुज हमें काउंट करना है, तो इसमें काउंट करिए कितने त्रिभुज आ रहे हैं आपको। इसमें टोटल जो त्रिभुजों की संख्या आएगी दोस्तों आपको 22 आएगी, है ना। Right answer 22 option number A बनेगी इसका। अगला प्रश्न देखिए, हमारा कथन दिया हुआ, देखिए आइए कथन देखते हैं। कथन क्या है हमारे पास कि कुछ पिन जो है गुलाब है, कुछ पिन क्या है? गुलाब है, तो यहाँ पे रखिए कुछ पिन, यहाँ पे पिन लिख लेते हैं, कुछ पिन जो है गुलाब है, ऐसे गुलाब हो गया। अब कोई गुलाब मशीन नहीं है तो यहाँ पे मशीन डाल देते हैं, कोई भी गुलाब मशीन नहीं। अब निष्कर्ष क्या है, कुछ गुलाब पिन है, कुछ गुलाब जो है, कुछ गुलाब जो है हमारा पिन है, कुछ गुलाब पिन है, बिल्कुल सही बोल रहा है। कुछ पिन जो है मशीन नहीं है, कुछ पिन जो है मशीन नहीं है, बिल्कुल ये भी सही बोल रहा है। सभी मशीनें पिन है, सभी मशीनें पिन नहीं, ये तो नहीं होगा। तो हमारा आंसर क्या बनना है, एक और दो निष्कर्ष मैच कर रहा है, यानी ऑप्शन नंबर बी, केवल निष्कर्ष एक और दो अनुसरण करते हैं, आंसर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, वेन आरेख इसमें बताना है पिता, पुरुष और चाचा, तो आंसर इसमें कौन सी आनी चाहिए दोस्तों? आंसर आनी चाहिए इसमें सी होनी चाहिए, क्योंकि पिता जो है कुछ चाचा भी हो सकते हैं और ये दोनों पुरुष ही होंगे, तो आंसर बनेगा सी। अगला देखिए, एक कूट भाषा दिया है जिसको कैंडल को यह लिखा गया है, तो हमें बताना है फिक्सिंग को क्या लिखेंगे। तो आइए देखते हैं कि कैसे इसको किया गया है। देखिए ये सबसे शुरू वाले को लास्ट एक बढ़ाया गया, फिर उसके बाद देखिए ये इसके बाद स्टार्ट, फिर यहाँ पे भी एक बढ़ाया, फिर सब वैसा ही किया गया है ना, सब में एक एक बढ़ाया गया, तो यहाँ पे भी एक एक बढ़ा दीजिए। एफ सबसे लास्ट में आएगा, तो एफ के बाद क्या आता है, सबसे लास्ट में जो है छः सात पे आता है जी। देखिए जी सभी में है, एक इसमें नहीं है, मतलब सी नंबर पहले ही काट दीजिए, सी नंबर तो आंसर होगा नहीं आपके पास, ठीक है ना। तो आइए जी से स्टार्ट करते हैं जस्ट। अब इसके बाद आई, आई के बाद क्या आती है, आई के बाद जे होती है, तो जे देखिए जे इसमें आएगी, बी में आ गई और ए में आ गया, मतलब ये भी कट गया आपके पास। तो अब आपके पास ऑप्शन वन और टू ही बच गया सीधे। अब चलिए अगला एक्स, एक्स के बाद क्या होता है, वाई, वाई रखिए, वाई इसमें भी है, इस भी भी कट गया, अब ऑप्शन बी भी कट गया, तो आंसर हमारा सीधे से ऑप्शन ए बन गया। अगला प्रश्न देखिए, अगला बताना है हमें खाली स्थान पे क्या होने वाला है। तो चौदह के बाद अट्ठाईस के बाद इकतीस के बाद एक सौ चौबीस के बाद एक सौ उनतीस, तो अगला क्या संख्या आएगी, तो क्या संख्या आएगी यहाँ पे देखिए चौदह दूना अट्ठाईस, प्लस तीन जोड़ देंगे और इकतीस चौका एक सौ चौबीस और इसमें आठ कितना करेंगे पाँच। इसमें अब कितना से गुना करेंगे छः से, क्योंकि यहाँ दो से गुना किए फिर चार से, तो अब छः से ही गुना करेंगे। छः से गुना कीजिएगा तो आंसर आपके पास आएगी कितनी, सात सौ चौहत्तर, आंसर बनेगा सी। अगला प्रश्न देखिए, हमारे पास दो कथन को पढ़कर कौन सा विकल्प दोनों कथन के बीच को संबंध बताता है ये हमें देखना है। तो आइए कथन को पढ़ते हैं। सरकार ने सार्वजनिक वाहनों का रजिस्ट्री शुल्क बढ़ाने का निर्णय लिया। दूसरा क्या है, टैक्सी चालकों के यूनियन ने अनिश्चित समय तक हड़ताल पर जाने की धमकी दी है। तो ऑप्शन क्या बनना है हमारा कि यदि कथन वन कारण है और कथन दो इसका प्रभाव है, तो आंसर हमारा ए बनेगा इसमें। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमारा बनता है क्या कि नीचे दिए गए प्रश्नों का दावा एवं कारण सही विकल्प हमें चुनना है। तो देखिए, सचिन तुम्हारी बहन सगाई की अंगूठी के बारे में क्या सोचती है जो मैंने उसे दी थी। तो सोहन क्या बोल रहा है देखिए, वह कहती है कि दूसरी दे दो जो महंगी है। वह कह, दूसरा बोल रहा है क्या कि वह कहती है कि पुलिस इसे जल्दी ही ढूंढ लेगी। तो आंसर इसमें बनेगा क्या, आंसर आपकी बनेगी दोस्तों दोनों कथन एक और दो उपयुक्त नहीं है। आंसर यहाँ पे डी होगा। तो ऐसे ये भी हम लोगों ने सेशन कंप्लीट किया। फिर मिलते हैं अगले सेशन में, जब तक के लिए धन्यवाद।